Hello and welcome to my kitchen. मूली के पत्तों से भी बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती है। आज मैं बना रही हूँ mooli ke patte ke pakode. बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट बनता है और इसे बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता। ब्रेकफास्ट या tea time snacks में आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि मज़ेदार क्रिस्पी रेसिपी कैसे बनाते हैं। तो मूली के पत्तों के पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है mooli ke patte. तो इस तरह से मार्केट में मिल जाते हैं, स्पेशली mooli ke patte बिल्कुल नरम और छोटे-छोटे। तो अगर आपको ऐसा नहीं मिलता है तो आप मूली के साथ जो पत्ते आते हैं आप उसके भी बना सकते हैं। तो बहुत से लोग हैं कि वो पत्ते भी फेंक देते हैं, लेकिन उससे भी बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती है। तो आज मैं ये पकौड़े बना रही हूँ और ये देखिए बिल्कुल फ्रेश है और नरम है और ये छोटे-छोटे हैं और इससे स्पेशली जो है मूली ki recipe बनती है, सब्जी बनाई जाती है और पकौड़े बनाए जाते हैं और भी बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती है, पराठे वगैरह। क्योंकि mooli ke patte जो है वो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है पेट के लिए, डाइजेशन के लिए। अब इन पत्तों से ये ऊपर का भाग हम थोड़ा-थोड़ा काट करके अलग कर देंगे, ये इस तरह से। और इस तरह से हम सारे पत्तों को काट करके साफ़ कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है और अब हम इसे बिल्कुल बारीक-बारीक सा काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम के करीब ये पत्ते लिए हैं। तो इसी तरह से हमें सारे पत्तों को कट कर लेना है और फिर इसके बाद हम इसे धुल लेंगे। तो आप चाहें तो पहले भी धुल सकते हैं या फिर इसे बाद में ही धुल लें। इस तरह से काट लिया है मैंने। अब हम इसे पानी से अच्छे से धुलने के बाद इसे हम छन्नी में छान देंगे। तो इस तरह से हम छान के रख देंगे ताकि इसका सारा पानी जो है वो अच्छे से निकल जाए। पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि mooli ke patte जो है वैसे ही फ्रेश होते हैं। तो इसको मैश करने के बाद ये पानी थोड़ा सा डिस्चार्ज करेंगे। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें हमें इसे मिक्स करना है। तो ये देखिए मैंने एक बड़े बर्तन में ले लिया है इसे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पर एक प्याज मैंने डाला है छोटी साइज़ का। और प्याज नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसे। हरी मिर्च डाल दिया है, 2 से 3 हरी मिर्च डाल दे रहे हैं। लाल मिर्ची मैं नहीं डाल रही हूँ, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पकौड़े में। किसी भी पकौड़े में आप लहसुन अदरक का टेस्ट पेस्ट डाल सकते हैं। और ये नमक डाल दिया मैंने। और ये हल्दी पाउडर बिल्कुल एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। और ये आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। और ये आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा और आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे अजवाइन। तो अजवाइन जो है बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पकौड़ों में, तो इसे ज़रूर डालें। तो यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हम डाल देंगे आमचूर पाउडर। तो आमचूर पाउडर नहीं है तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और ये बारीक कटी हुई हरी धनिया 2 बड़े चम्मच। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप बेसन।
तो लगभग 50 ग्राम के करीब ये बेसन है और इसे हम अब क्या करेंगे, मिक्स करेंगे। तो एक चम्मच ऑयल भी डाल देते हैं हम यहाँ पे। इससे पकौड़े जो है वो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो इसे हम पहले अभी मिक्स करेंगे और अभी हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे। पहले हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और ये देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है, बिल्कुल भी पानी मैंने इसमें नहीं डाला है क्योंकि पत्ते जो है वो बहुत ही फ्रेश थे। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो ही पानी इसमें डालें, एक या दो चम्मच ही डालें। इसमें फिर से मैं इसमें एक चम्मच बेसन और एक चम्मच चावल का आटा मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। इससे पकोड़े जो है वो क्रिस्पी बनते हैं। तो इस तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे। तो अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा लिक्विडी है तो इसमें थोड़ा सा बेसन आप ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए ये बैटर तैयार है। अब हम इसके पकोड़े फ्राई करेंगे। तो चलिए हम इसे डीप फ्राई करते हैं। तेल जब खूब गर्म हो तब हम इन पकौड़ों को डालेंगे और इसे डालने के बाद फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसे फ्राई कर लेंगे। मूली के पत्ते के पकौड़ों का मिश्रण तैयार करने के बाद हमें इसे रखना नहीं पड़ता है, इसे तुरंत ही इसे हमें फ्राई करना होता है क्योंकि अगर आप रख देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा पानी डिस्चार्ज कर देता है। नमक वगैरह भी हम डाल देते हैं जिससे कि ये बहुत ही लिक्विडी हो जाएगा। तो इसे तुरंत फ्राई करें और इस तरह से बीच बीच में चलाते रहें। और इसमें बहुत ज़्यादा बेसन हमें ऐड नहीं करना होता है। बहुत ज़्यादा बेसन ऐड करेंगे तो सिर्फ बेसन का ही फ्लेवर आ जाता है और बेसन बस हमें बाइंडिंग के लिए ही करना होता है। और चावल का आटा भी अगर एक चम्मच डालते हैं तो इससे क्रिस्पी हो जाता है, लेकिन अधिक डालेंगे तो वो क्रिस्पी नहीं होते हैं, कड़क हो जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा चावल का आटा भी नहीं डालना है। तो ये देखिए पकौड़े हमारे बिल्कुल फ्राई हो गए हैं और ये बिल्कुल क्रिस्पी बनेंगे। इसे हम निकाल लेते हैं इस तरह से और बाकी के पकौड़ों को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये कितना आसान होता है बनाना और कितने जल्दी, कितने कम समय में ये बन जाता है। और बहुत लोगों को तो मालूम भी नहीं होता है कि इतनी टेस्टी रेसिपी जो है मूली के पत्तों से भी बनाई जाती है। तो ये देखिए बिल्कुल टेस्टी क्रिस्पी गर्मा गर्म ये मूली के पत्तों के पकौड़े बनके रेडी है। तो आप इसे किसी भी चटनी के साथ खाएं या फिर चाय के साथ आप इसे खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद एंड बाय बाय।